आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए सर्दियों के लिए स्पेशल गोंद गेहूं के आटे और गुड़ से बनी हुई एक बहुत ही टेस्टी और healthy laddu की रेसिपी लेकर के आई हूँ। ये लड्डू बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है और सर्दियों के टाइम पर अगर आप हर दिन ये एक लड्डू खाते हो तो ये आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। इसी के साथ साथ आपको काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक रखेगा और कई सारी बीमारियों से भी ये हमें बचाए रखता है। बहुत ही आसान और सिंपल रेसिपी है। मैंने आपके साथ बहुत ही आसान टिप्स शेयर की हैं जिन्हें अगर आप फॉलो करोगे तो आपके लड्डू ना हर बार बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। तो वीडियो पूरा देखिएगा और ट्राई करने के बाद अगर आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर से करिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए बिना देर किए आज के इस हेल्दी एंड delicious laddu की रेसिपी को शुरू करते हैं। सर्दियों के लिए रामबाण gond ke laddu बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है एक कढ़ाई और इसमें मैंने सबसे पहले डाला है एक बड़ा चम्मच मेथी। मेथी हमारे ब्लड प्रेशर के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। इसी के साथ साथ ये हमारे बॉडी में शुगर लेवल को भी कंट्रोल में रखता है, तो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है, आप ज़रूर से डालिएगा। तो यहाँ पे ना हमें इसे बस दो से तीन मिनट के लिए हल्का सा भुनना है ताकि बस हल्का सा इसका रंग चेंज हो जाए। तो यहाँ पे मेथी अच्छे तरीके से भुन गया, इसे हम निकाल लेंगे। मेथी को निकाल लेने के बाद अब मैंने इसमें डाला है तकरीबन दो चम्मच Melon seeds यानी कि तरबूज के बीज। इसे डालने से ना लड्डू काफ़ी ज़्यादा टेस्टी भी बनते हैं और काफ़ी ज़्यादा हेल्दी भी बनते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप इसमें ज़रूर से ऐड करिएगा। इसे भी हमें ज़्यादा नहीं, बस दो से तीन मिनट के लिए हल्का सा भून लेना है। इसे भूनने वक्त हल्का सा ध्यान रखिए क्योंकि जब ये भुनता है ना तो ये उछल उछल कर ऊपर आता है, तो थोड़ा सा ध्यान से भुने। आप सभी ने एक बात गौर की होगी कि अभी तक मैंने इसमें घी नहीं डाला है, क्योंकि मैंने क्या किया ना कि जो भी चीज़ें बिना घी के भून सकती थी जैसे मेथी और Melon seeds, उन्हें मैंने बिना घी के पहले भून लिया है। इसके बाद अब हम इसमें घी ऐड करेंगे और बाकी सारी चीज़ों को भूनेंगे। तो जो Melon seeds है ना वो बहुत ही अच्छे तरीके से भून गए, इन्हें मैंने निकाल लिया है और अब मैं इसमें डालूंगी घी। इस बात का हमेशा ध्यान रखिए कि जब भी आप इस तरीके के कुछ लड्डू बनाते हैं ना तो घी का ही इस्तेमाल करें। घी से उन लड्डुओं में एक अलग ही स्वाद आता है, प्लस काफ़ी ज़्यादा ना हेल्दी बने होते हैं। और ऊपर से अगर वो घी घर पर बना हुआ हो तो उसकी तो बात ही कुछ और है। तो यहाँ पे ना मैंने तकरीबन दो चम्मच ऐड किया है घी। सारा घी एक बार में नहीं ऐड करेंगे, थोड़ा-थोड़ा करते ही भी डालेंगे। और इसमें अब जो बाकी चीज़ें हैं उन्हें हम भून लेंगे। घी जैसे ही मेल्ट हो गया, मैंने इसमें सबसे पहले डाल दिया है गोंद तकरीबन 50g। इसे आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से भुनना है। जब हम पॉपकॉर्न बनाते हैं तो वो बिल्कुल बड़े-बड़े से हो जाते हैं ना, जब आप गोंद को भूनोगे तो एग्जैक्टली वैसे ही होगा, वो बिल्कुल बड़ा-बड़ा सा हो जाता है कुछ इस तरीके से। ध्यान रखिए कि गोंद को आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से भुनना है, क्योंकि अगर गोंद अच्छे तरीके से भुना नहीं और कच्चा रह गया तो लड्डू अच्छे नहीं बनेंगे। फ्रेंड्स, अगर मैं गोंद की बात करूं तो गोंद में काफ़ी अच्छी मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है जो हमारी हड्डियों को काफ़ी ज़्यादा मजबूत बनाता है।
सर्दियों के टाइम पर अक्सर सर्दी, खांसी, घुटनों में दर्द, सर में दर्द, ये सारी चीज़ें ना सभी को होती रहती हैं। तो अगर आप हर दिन ये एक लड्डू गर्म दूध के साथ लोगे तो ये आपको अंदर से बहुत ज़्यादा एनर्जी देगा और आपकी इम्यूनिटी को भी काफ़ी अच्छा बूस्ट करेगा। तो गोंद के भुन जाने के बाद उसे निकाल लिया और अब जो हम बाकी ड्राई फ्रूट ऐड करने वाले हैं अपने लड्डुओं में, हम उन्हें भी हल्का सा भुनेंगे। तो मैंने इसमें सबसे पहले डाल दिया है बादाम। अगर मैं ड्राई फ्रूट की बात करूँ तो अपने पसंद के अनुसार आप इसमें डाल सकते हो और उसकी क्वांटिटी भी बढ़ा या घटा सकते हो अपने अनुसार। तो बादाम को हमें हल्का सा भून लेना है। बादाम की बात करूँ तो हम सभी ये जानते हैं कि बादाम हमारे लिए कितना ज़्यादा हेल्दी होता है, खास करके हमारी मेमोरी के लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होता है। तो मैंने सबसे पहले बादाम को हल्का सा भून लिया और अब इसके बाद ना मैंने इसमें काजू डाल दिए हैं। अब जैसा कि मैंने आपको कहा कि हर ड्राई फ्रूट की जो क्वांटिटी है ना वो आप अपने अनुसार बढ़ा या घटा सकते हो। बट मैं आपको एक बात बताऊंगी, अगर आप चाहो ना, ज़रूरी नहीं है कि आप उसमें बहुत सारे ड्राई फ्रूट ऐड करोगे तभी आपके लड्डू अच्छे और हेल्दी बनेंगे। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट अवेलेबल है ना, दो तीन ड्राई फ्रूट्स भी हैं तो आप उनसे भी इन लड्डुओं को बनाकर तैयार कर सकते हो। तो काजू को डाल करके भी ना मैंने इसे अच्छे तरीके से भून लिया, क्योंकि काजू को भूनने में ज़्यादा समय नहीं लगता, इसलिए मैंने काजू को बाद में डाला था। हल्का सा गोल्डन हो गया दोनों ही, तो इन्हें मैंने निकाल लिया और अब मैं इसमें डाल रही हूँ किशमिश। ध्यान रखिए कि किशमिश ना बहुत जल्दी जल्दी ब्राउन हो जाएंगे अगर आप इन्हें बहुत ज़्यादा भूनोगे तो, इसलिए बहुत ज़्यादा ना भुने, हल्का सा इसे भूनेंगे जब ये कुछ इस तरीके से दिखने लगेगा और इसे भी हम निकाल लेंगे। किशमिश को निकाल लेने के बाद अब मैंने इसमें डाला है कि बादाम के कतरन तकरीबन एक बड़ा चम्मच। मैं इन्हें बाद में ग्राइंड नहीं करूँगी, इन्हें मैं लड्डुओं में इसी तरीके से डालूँगी, लड्डू में दिखने में बहुत ही बढ़िया लगेंगे और जो हल्का सा क्रिस्प आ जाएगा ना इसमें बहुत ही अच्छा लगेगा लड्डू में। तो इसे भी मैंने हल्का सा गोल्डन कर लिया और इसके बाद इसे हम निकाल लेंगे। वैसे ये बिल्कुल optional है, ज़रूरी नहीं है कि आप पहले बादाम अलग से डालें, इसके बाद फिर आप इस तरीके से डालें। मुझे पसंद है इसलिए मैंने इस तरीके से डाल दिया है। बादाम को भून करके इसे भी निकाल लेंगे और अब इसमें जैसा कि घी जो है वो ख़त्म हो चुका है तो इसमें अब हम और घी डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे तकरीबन एक से दो चम्मच घी डाला है और घी जैसे ही मेल्ट हो गया मैंने इसमें डाला है सौ ग्राम गेहूं का आटा, जो हम नॉर्मली रोटियां बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। अब देखिए मैंने यहाँ पे डाला है, बट अगर आप चाहते हो कि आप सिर्फ ड्राई फ्रूट्स और gond ke laddu बनाना पसंद करेंगे तो आप चाहो तो गेहूं के आटे को आप स्किप कर सकते हो, आप सिर्फ गोंद से और ड्राई फ्रूट से इन लड्डुओं को बना करके तैयार कर सकते हो। बट मैंने इसमें गेहूं के आटे डाल दिया है। अब यहाँ पर आपको भूनने वक्त ध्यान रखना है, बाकी ड्राई फ्रूट्स को तो हमने हल्का मीडियम फ्लेम पर रोस्ट कर लिया, बट यहाँ पे जब आप आटे को भूनोगे तो आपको फ्लेम को बिल्कुल ना लो पे रखना है, क्योंकि अगर आप हाई पे रखोगे या मीडियम पे रखोगे जल्दी जल्दी ये भुनने लगेगा, रंग बदल जाएगा, बट अंदर से वो कच्चा रह जाएगा, तो वो लड्डुओं में वो स्वाद नहीं आएगा। तो इसीलिए आपको इसे लो फ्लेम पर भुनना है, हल्का सा टाइम लगेगा बट आपको इसे पेशेंस के साथ पकाना होगा बढ़िया तरीके से, ताकि जो आटा है वो अच्छे तरीके से अंदर से पक के तैयार हो, तभी हमारे लड्डू अच्छे बनेंगे।
इसे पकने में कितना समय लगेगा कुल, ये टोटली डिपेंड करता है कि आपने किस क्वांटिटी में आटा लिया हुआ है। अब बहुत से लोग होते हैं जो थोड़ी कम क्वांटिटी में डालते हैं, बहुत से लोग होते हैं जो थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में डालते हैं, तो उस पर भी डिपेंड करता है कि आपका टाइम ज़्यादा लगेगा या कम लगेगा। तो आपको बस इस बात का ध्यान रखना है कि जो आटा है ना, ये देखिए कुछ इस तरीके से पक जाना चाहिए। काफ़ी अच्छी स्मेल आएगी और इसका रंग भी काफ़ी बढ़िया बदल जाएगा। तो बस इससे ज़्यादा ब्राउन हमें नहीं करना है, तो गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे हम निकाल लेते हैं। और हमारी बाकी सारी प्रिपरेशन हो चुकी हैं क्योंकि हमने सारे ड्राई फ्रूट्स को भी पहले से ही रोस्ट कर लिया है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रोसेस की तरफ। तो अब हम क्या करेंगे कि सारी चीज़ों का पाउडर बना करके तैयार करेंगे। तो सबसे पहले ये जो गोंद है ना, इसे हम, ये देखिए मैंने एक छोटी सी कटोरी ले ली है और इसी से मैं इसे अच्छे तरीके से मैश कर दूँगी। आप चाहो तो जिससे आप आलू को मैश करते हो ना, आप उसका इस्तेमाल करके भी और इसे अच्छे तरीके से कुछ इस तरीके से क्रश कर सकते हो। बहुत ही अच्छे तरीके से ये पाउडर बनकर तैयार हो जाता है। तो मैंने यहाँ पर कटोरी से ही अच्छे तरीके से गोंद को क्रश कर लिया है। अब जो बाकी बची हुई चीज़ें हैं उन्हें भी हमें पाउडर बना के तैयार करना है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक ग्राइंडर जार लिया और इसमें मैंने मेथी को डाल दिया और इसका हमें बिल्कुल बारीक पाउडर बना करके तैयार करना है ताकि मेथी के दाने मुंह में आए ना, वरना वो कड़वे लगेंगे। तो अब जिस बर्तन में मैंने भुने हुए आटा लिए हुए थे उसी में मैंने डाल दिया है मेथी। इसके बाद हमें बाकी सारे ड्राई फ्रूट्स को भी ग्राइंड करना होगा। तो यहाँ पर मैंने काजू, बादाम और साथ ही में जो हमारे Melon seeds थे वो सारे मैंने इसमें डाल दिए। थोड़े से जो Melon seeds हैं वो मैंने बचा करके रखे हुए, वो मैं बाद में ऐड करूँगी। और अब हमें इसका हल्का सा दरदरा पाउडर बनाकर तैयार करना है ताकि इसका बिल्कुल बारीक पाउडर ना बने, इसमें कुछ टुकड़े ड्राई फ्रूट्स के रहे तो वो लड्डू में बहुत ही अच्छा टेस्ट देगा। तो इसे भी मैंने इस बोल में डाल दिया है। इसके बाद हम इसमें बाकी चीज़ें ऐड करेंगे। तो मैं इसमें डाल रही हूँ सबसे पहले गोंद जो हमने क्रश करके रखा हुआ था, साथ ही में जो मैंने बचा करके Melon seeds रखे हुए थे वो भी इसमें डाल दूँगी। लड्डू में बहुत अच्छा टेस्ट देगा इस तरीके से डालने से। और इसी के साथ मैंने यहाँ पर लिए हुए हैं तकरीबन दो से तीन बड़े चम्मच सौंठ यानी कि सूखे अदरक का पाउडर। सर्दियों के समय पे खासकर अगर सर्दी, खांसी या सर में दर्द होना तो उस वक्त ये काफ़ी आराम देता है। इसके अलावा मैंने यहाँ पर एक चम्मच इलायची का पाउडर लिया है फ्लेवर के लिए, अगर आप चाहो तो स्किप भी कर सकते हो। और साथ में मैंने किशमिश ऐड कर दिया है। किशमिश को मैंने चॉप नहीं किया है, इसी तरीके से ऐड करेंगे, लड्डू में काफ़ी अच्छा लगेगा। और इसके अलावा जो बादाम के कतरन थे वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। सारी चीज़ें हमारी हो चुकी हैं। चलिए अब हम फटाफट से बनाएंगे अपने लड्डू के लिए गुड़ का सिरप। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई लिया है और इसमें मैंने डाला है तकरीबन एक चम्मच घी। इसके बाद हम इसमें डालेंगे गुड़। तो गुड़ आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हो, ज़्यादा कम जैसा आप पसंद करते हो। मैंने यहाँ पे 200 ग्राम ऐड किया है।
अब हमें इसमें पानी नहीं ऐड करना है। आप भी यही कोशिश करें कि आप बिना पानी के ही गुड़ को मेल्ट कर लें, क्योंकि अगर आप पानी नहीं डालोगे ना तो इसका फ़ायदा ये होगा कि आपके लड्डू ज़्यादा दिन तक चलेंगे, जल्दी ख़राब नहीं होंगे, तकरीबन चार से पाँच महीने तक आराम से स्टोर कर पाओगे। इसे लगातार चलाते हुए हमें इसे बस मेल्ट होने तक पकाना है, हमें इसे कुछ ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना, बस हमें जब तक अच्छे तरीके से मेल्ट हो जाए तब तक इसे अच्छे तरीके से पका लेना है। गुड़ हमारे लिए कितना ज़्यादा सेहतमंद है ये तो हम सभी जानते हैं, बट सर्दियों के समय में अगर आप गुड़ का सेवन करते हो तो ये और भी ज़्यादा बेनिफिशियल रहता है, क्योंकि ये हमारे बॉडी को गर्म रखता है, इसी के साथ हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को भी काफ़ी अच्छा बूस्ट करता है। तो मैं आपको यही प्रेफर करूँगी कि आप इसमें गुड़ का इस्तेमाल करें, वरना अगर आप चाहो तो गुड़ के जगह पर आप चीनी का इस्तेमाल भी कर सकते हो। आप चीनी को सिंपली ग्राइंड करके और उसका पाउडर आप लड्डू में ऐड कर दें। जो भी आपको पसंद है, जो भी आप डालना चाहते हो वो आप डाल सकते हो। तो यहाँ पे जो हमारा गुड़ है बहुत ही अच्छे तरीके से मेल्ट हो चुका है। हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना, बस मेल्ट होने तक पकाना है। तो चलिए फटाफट से गैस का फ्लेम ऑफ करते हैं और बढ़ते हैं अपने लड्डू को प्रिपेयर करने की तरफ। और अब हमें क्या करना है कि हमने जिस बोल में सारी चीज़ें मिला करके रखी हुई हैं उसमें हमें मेल्ट किया हुआ गुड़ को ऐड कर देना है। सारा एक बार में ना डालें, पहले आप थोड़ा सा डालें, अच्छे तरीके से मिला लें, इसके बाद आप इसमें और डालें। अब ध्यान रखिए कि जब आपका गुड़ वाला मिश्रण हल्का गर्म हो उसी वक्त आप इसमें डाल दें ताकि वो अच्छे तरीके से मिक्स हो। और गर्म होने के कारण आप इसमें शुरुआत में चम्मच का इस्तेमाल करें मिक्स करने के लिए। अगर आप हाथों से करोगे तो हाथ जल भी सकते हैं, इसलिए थोड़ा सावधानी से करें। तो मैंने पहले थोड़ा सा गुड़ बचा के रखा हुआ था और अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद मैंने बचा हुआ सारा गुड़ ऐड कर दिया। शुरुआत में मैंने इसे चम्मच से मिलाया क्योंकि काफ़ी गर्म था और इसके बाद मैंने इसे हाथों से ही अच्छे तरीके से मिक्स किया है ताकि जो हमारा लड्डू का मिश्रण है उसमें बिल्कुल अच्छे तरीके से गुड़ मिक्स होके तैयार हो जाए। मैंने इससे पहले भी सर्दियों से रिलेटेड और भी रेसिपीज़ अपलोड की हुई है हेल्दी एंड टेस्टी लड्डू की, तो अगर आप उन्हें भी देखना चाहते हो तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप चाहो तो देख सकते हो। तो इसे अच्छे तरीके से मिला लेने के बाद मैंने इस समय इसमें डाला है एक चम्मच घी। अब अभी घी डालने का क्या रीज़न है? अभी डालने से ये होगा कि एक तो लड्डू में काफ़ी अच्छी बाइंडिंग आ जाएगी और सेकंड ये कि इससे लड्डू में काफ़ी अच्छी शाइन आ जाएगी, तो लड्डू बहुत ही बढ़िया लगेंगे। तो बस घी डाल करके इसे अच्छे तरीके से मिला लेंगे और आप इसे बांध करके चेक ज़रूर से करें कि वो अच्छे तरीके से बंध रहा है या नहीं बंध रहा है। अगर नहीं बंध रहा है तो आप चाहो तो इसमें ज़रा सा घी और ऐड कर सकते हो। और बस अब इससे हमें लड्डुए बना लेने हैं, लेकिन इस बात का ध्यान रखिए कि जब मिश्रण गर्म हो उसी वक्त आप इससे लड्डुए बना लें, उस वक्त वो बहुत आसानी से बंध जाएंगे, क्योंकि अगर वो ठंडा होते गया ना तो लड्डू को बांधने में प्रॉब्लम होगी। और मान लीजिए ऐसा हो गया कि बनाते बनाते आपको समय लग गया और ठंडा हो गया और अब लड्डुए बंध नहीं रहे, तो आप उसे ज़रा सा गर्म कर सकते हो किसी कढ़ाई में डाल करके और उसके बाद आप उसे फटाफट से लड्डुए बना लें, बहुत ही आसानी से बन जाएंगे। ये लड्डुओं की सबसे खास बात यह है कि ये खाने में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी होते हैं, तो घर के सारी फैमिली मेम्बर इसे बहुत ही आराम से खा लेंगे। हर दिन सुबह में अगर आप दूध के साथ ये एक लड्डू लोगे तो पूरे दिन आप एनर्जेटिक फील करोगे।
और ये देखिए, लग रहे हैं ना लड्डू में बिल्कुल सॉफ्ट हैं, बिल्कुल परफेक्ट है, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगते हैं। उम्मीद है कि आज की ये वाली रेसिपी आपको ज़रूर से पसंद आई होगी। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में बताइएगा। आपके कमेंट को मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर मेंशन करूँगी। साथ ही में इस वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। मिलूंगी आपसे किसी दूसरे वीडियो में ऐसी ही किसी दूसरी मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you so much for watching this video.